नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे Rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पहली खबर आपको बता देता हूं कि Rewari के जो sadhushah जगह है वहां पर जो सीवरेज का पानी वो ओवरफ्लो हो गया, जिसके कारण जो लोगों के घर है उनके बाहर पानी जो सीवरेज का गंदा जमा हो गया। आपको बता देता हूँ कि मोहल्लेवासियों ने ये कहा है कि हमने कई बार शिकायत कर ली, लेकिन जो प्रशासन की ओर से सिर्फ औपचारिकता की गई है, लेकिन हमें इस चीज़ का कोई पक्का समाधान चाहिए। क्योंकि देखिए, आप सभी को पता है कि सीवरेज का पानी अगर घर के बाहर भर जाएगा तो ना तो आदमी बाहर जा सकता और ना ही कुछ काम कर सकता। तो इसलिए उन्होंने कहा कि इसका जल्द से जल्द समाधान किया जाए, ताकि सबसे पहली बात तो सीवरेज का पानी अगर नहीं हटाया जाएगा तो लोग आ जा नहीं सकेंगे कहीं पर। दूसरा, मच्छर वगैरह वहाँ पर आप सभी को पता है कि पानी के अंदर आते हैं और गंदे पानी से वहाँ पर बदबू भी बहुत ज़्यादा आती है। तो इसको लेकर ये कहा गया है कि जल्द से जल्द इसका सरकार कुछ समाधान करवाए। दूसरी खबर आपको बता देता हूँ कि देखिए, मामूली सी बात पर गाड़ी के शीशे तोड़े। दिल्ली जयपुर राजमार्ग पर आपको बता देता हूँ, गांव malpura के पास की ये घटना है। वहाँ पर एक पेट्रोल पंप के ऊपर एक व्यक्ति था जो कि सीएनजी की लाइन में लग रहा था और अपनी गाड़ी में सीएनजी डलवाने के लिए गया था। जब उसकी बारी आई तो एक और कार आई और उसके बीच में आके लगा दी गाड़ी अपनी सीएनजी भरवाने के लिए। इसके बाद उस आदमी ने कहा कि भैया आपने क्यों लगाई, कि मेरी बारी थी। तो इसके चलते उस गाड़ी में से तीन चार लोग उतरे और उसके गाड़ी के शीशे तोड़ दिए, उसके साथ गाली गलौज करी। पेट्रोल पंप वाले ने भी कहा कि आप लोग लाइन में आए, तो उन्होंने उसकी भी नहीं मानी। इसके बाद उन्होंने जिस व्यक्ति की गाड़ी के शीशे तोड़े उससे ये धमकी दी कि पेट्रोल पंप के बाहर आ। इसके बाद उस व्यक्ति ने पुलिस को शिकायत दी। पुलिस को शिकायत देने के बाद जो आरोपी थे वहाँ से फरार हो गए। देखिए, छोटी सी बात है, लेकिन इसके अंदर आपको बता देता हूँ कि गाली गलौच उसके साथ की, उसकी गाड़ी के शीशे तोड़ दिए और उसको धमकी भी दे गए। इसके बाद आज की अगली खबर आपको बताता हूँ। देखिए, Rewari में भी इस जानवर से लोग परेशान। आप सभी को बताया कि कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर बंदरों के बारे में बताया था कि बंदर बहुत ज़्यादा हो चुके हैं Rewari के अंदर, उसके चलते कुछ लोग परेशान हैं। लेकिन अब आपको मैं बताता हूँ कि गांव jatusana के अंदर, musepir के अंदर और एक दो गांव और हैं जहां पर अब लोग जंगली सुअरों से परेशान हैं। उन्होंने ये बताया कि लगभग जंगली सुअरों का पचास साठ का झुंड है जो अभी तक सौ एकड़ ज़मीन को ख़राब कर चुका है। सौ एकड़ ज़मीन का मतलब है सौ एकड़ जो फसल जहाँ पर उग रही है फसल को ख़राब कर चुका है एक तरीके से। और आपको ये भी बता देता हूँ कि इस चीज़ से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जो जंगली सुअर है उनका जो झुंड है बड़ा होता जा रहा है और ज़्यादा मतलब लोगों को परेशानियां इसलिए हो रही है क्योंकि उनका जो आतंक है लगातार बढ़ता जा रहा है। तो उन्होंने कहा है कि कुछ ना कुछ इसमें समाधान करना चाहिए ताकि लोग जो अपनी फसल उगाते हैं उसको अच्छी तरह रख सके।
इसके बाद अगली खबर आपको देखिए, मैंने आपको बताया था कि कल बारिश होगी, तो कल रात को बारिश हो गई थी क्योंकि हमारे पास न्यूज़ आई थी, उस हिसाब से मैंने आपको बता दिया था। तो और आज भी बारिश के पूरे पूरे आसार बताए जा रहे हैं और सुबह से थोड़ी बहुत बारिश हुई भी थी, तो इसके चलते आज भी बारिश होने के काफ़ी आसार है। हालांकि ठंड Rewari के अंदर अभी और बढ़ेगी। Rewari की बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको Rewari की बड़ी खबरें इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।